नमस्कार दोस्तों, जय श्री कृष्ण। दोस्तों, आज मैं आपको जो उपाय बता रही हूँ, इस उपाय को वही लोग करें जो जिनका दिल मजबूत है, जो डरते ना हो और अपनी समस्या से निजात पाना चाहते हो। ये बहुत ही पावरफुल तंत्र है, बहुत ही पावरफुल तंत्र है। इसके लिए कहूँगी कि जो लोग गृहस्थ हैं या जिनके अंदर थोड़ा सा भी भय है, थोड़ा सा भी भय हो, वे लोग इस उपाय को ना करें। इस उपाय को वही करें जो बहुत दृढ़ निश्चयी है, जो अपने सामने प्रेत यदि आकर खड़ा भी हो जाता है तो उससे डरे नहीं, उससे बिल्कुल भी डरे नहीं और उसे अपना, अपने, अपना गुलाम बना सके, अपने वश में ला सके। ये ये ऐसी क्रिया है दोस्तों कि जिसने इस काम को कर लिया, इस क्रिया को करने के बाद ये जो शक्ति है, ये प्रेत की शक्ति है जो जागृत होती है और जग, जग जाने के बाद ये हमेशा आपके साथ रहता है। शायद आप में से कुछ लोगों को पता हो ना हो, लेकिन काफ़ी लोग, काफ़ी लोग जो तंत्र मंत्र कर रहे हैं उन्हें ऐसी शक्तियां सिद्ध हैं। काफ़ी प्रेतों को, आत्माओं को उन्होंने अपने वश में करके रखा है। जिंदगी भर, जिंदगी भर उन्होंने इन आत्माओं से काम करवाया है। ऐसी आत्माएं आपके साथ हैं। आपका विरोधी, कोई भी विरोधी हो, आप, आपको कितनी बार पता भी नहीं होगा और आपका विरोधी अपने आप ऊंधे मुंह गिरेगा। जो प्लान वो आपके लिए बना रहा है उसमें वो खुद फंस जाएगा। कितनी, कितनी बार दोस्तों ये होता है कि जिन लोगों ने ऐसे प्रेत सिद्ध करके रखे हैं, जब ये इन प्रेतों को ऑर्डर करते हैं पैसों के लिए, ये प्रेत कहीं से भी पैसे लाते हैं और देते हैं। कई बार पब्लिक के बीच में भी हम और आप पहचान नहीं पाते हैं कितनी ही ऐसी आत्माएं हैं जो ऐसे रूपों में घूमती है जिन्हें हम नहीं पहचान पाते हैं। काफ़ी ऐसी पहुंची हुई आत्माएं हैं, सिद्ध पुरुष से वो भी हमें मिल जाते हैं पर हम उन्हें नहीं पहचान पाते हैं। कितनी बार जिंद है, पिशाच है जो सिद्ध किए हुए होते हैं, सिद्ध किए हुए नहीं भी होते हैं, जिनकी आत्माओं की तृप्ति नहीं हुई होती है, जो मुक्त नहीं हुए होते हैं और अमुक इच्छाओं की तृप्ति न होने की वजह से वो लोग घूम रहे होते हैं और जगह-जगह वे अपने काम करते हैं।
तो ये क्रिया दोस्तों आपको ऐसे ही प्रेत को सिद्ध करने के लिए करनी है। तो फिर से बता दूं, करें वही लोग जो मजबूत हृदय के हो, क्योंकि कितनी बार ऐसा होता है कि जब आप ऐसी कोई क्रिया करते हैं और प्रेत जब बोलता है या आपके सामने हाजिर होता है, लोग डर जाते हैं और उसके बाद लंबे समय के लिए बीमार पड़ जाते हैं। कितने तो स्वाहे ही हो जाते हैं जो भयंकर रूप से डर गए, क्योंकि किसी को बुला लेना और उसके बाद उसका स्वागत ना करना, उसका अपमान करना बहुत बड़ा पाप है। करे वही जो कर सकते हैं। तो शनिवार की रात, शनिवार को रात 12 बजे आपको एक वस्त्र पहनना है और उसके बाद आपको बबूल के पेड़ के नीचे बैठना है। क्या करना है? बबूल के पेड़ के नीचे आपको बैठना है, तीन चीजें लेकर के। उसमें एक है मदार की लकड़ी, मदार जिसे हम आंकड़ा कहते हैं, उसकी सूखी लकड़ियां आपको लेकर के जाना है। दूसरा है तिल और तीसरी चीज है उड़द, काले उड़द। ठीक है, आपको मदार की लकड़ी जला लेनी है बबूल के पेड़ के नीचे। बड़े ध्यान से सुनना, क्योंकि बबूल के पेड़ के नीचे यूं भी आम इंसान रात को नहीं जाता है। बहुत ही आत-, अतृप्त आत्माएं बबूल के पेड़ में वास करती हैं। और ये क्रिया आपको रात को 12 बजे करनी है। आपको मदार की लकड़ियों को जला लेना है। जला करके आपको उड़द और तिल, काले तिल और काले काले उड़द, ये दो ही चीज़ आपको लेकर के जानी है। साथ में और कोई भी चीज़ नहीं लेकर के जानी है। आपको अपने तरीके से इन लकड़ियों को जलाना है। और आपको जो मैं मंत्र बता रही हूँ, इस मंत्र को बोलते हुए 108 बार इन चीज़ों को जलती हुई आग में आपको डाल देना है। कभी ऐसा भी हो सकता है कि आप 108 बार ये चीज़ें डालें और प्रेत आपके सामने ना आए, तो आप इस हवन को थोड़ा और लंबा कर देना, जो लोग भी इसको करना चाहते हैं। क्योंकि काफ़ी लोग ऐसे हैं जो तंत्र मंत्र विद्या करते हैं, काफ़ी लोग काफ़ी साधनाओं के बारे में कि हमें ऐसा कोई उपाय बताए कि कोई ज़बरदस्त शक्ति हमारा ज़िंदगी भर साथ दे, ये वैसी ही चीज़ है। काफ़ी लोग जो, जो इसको सिद्ध करके बैठे हैं, बहुत ज़बरदस्त इन चीज़ों से काम लेते हैं और ये चीज़ें काम करती हैं। बदले में जो इन्हें चाहिए आप वो चीज़ें इन्हें देते रहें, बस ये, ये प्रेत काम करता है। तो आप जो मंत्र बोलेंगे वो मंत्र मैं आपको बता दूं, बड़े ध्यान से आप इसे सुन लें। मंत्र है ओम शाल शलिता सरतो सलवाई काग पठता धाई धाई ओम लम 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 ठह ठह। बराबर।
ओम शाल शलिता सर सरतो शलवाई कागपटता धाई धाई ओम लम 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 ठ ठ। इस मंत्र को बोलें और काले उड़द और तिल डाल दें अग्नि में। अग्नि आपको आंकड़े के लकड़े की जलानी है, ठीक है। आप इस हवन को करते जाएं, प्रेत बोलेगा, उसकी आवाज़ आपको सुनाई देगी। आप उसे हाजिर होने के लिए बोले और उसके बाद आप एक इत्र की शीशी है उसे आप खोल दें, थोड़ा सा इत्र डालें, ठीक है। जो भी प्रेत है वो प्रसन्न होगा। उसके बाद आपको अपनी अनामिका उंगली, ये जो अनामिका उंगली है, इससे सात बूंदे रक्त की वहीं पर गिरा देनी है। चाहे आप उसको टाकड़ी से करो या सुई से करो, थोड़ा सा करके सात बूंदे गिन गिन करके आपको वहाँ पर गिरा देनी है। ये प्रेत जिंदगी भर के लिए आपके वश में हो जाएगा। आप उसे आराम से ऑर्डर करें कि अब से तुझे मेरे साथ रहना है और जो भी मैं मैं तुझे काम बताऊं तुझे वो काम करने हैं। ये जो सात बूंदे हैं ये आपको हवन में नहीं डालनी है, जमीन में टपका देनी है। जैसे ही प्रेत हाजिर होता है उसके बाद, पहले नहीं करना है, पहले आपको बैठे बैठे हवन करते रहना है जब तक प्रेत बोलता नहीं है, ठीक है। क्रिया बहुत ही ज़बरदस्त है, मजबूत है, इसलिए मैं बार बार कहती हूँ कि जिनका दिल मजबूत है वही इसको करें, लेकिन करने के बाद आपकी ज़िंदगी बदल जाएगी। आप एक ऐसी शक्ति को अपने अंडर में लेते हैं, वो सब करती है जो एक आम इंसान नहीं कर पाता है। कभी किसी चीज़ की आपको कमी नहीं होने देती है। इस चीज़ में इतना पावर है। तो फिर से बता दूं, बार बार बता रही हूँ मैं, वही इसकी शुरुआत करें जो मजबूत दिल के हैं, अन्यथा ना करें, बिल्कुल भी ना करें, ठीक है। ये बार बार कमेंट आ रही थी कि आप कोई ऐसी शक्ति, ऐसी कोई साधना बताओ जिससे हमारी ज़िंदगी मतलब बहुत ही ज़बरदस्त हो जाए और वो चीज़ हम हमेशा हमारी मदद करे। तो ये प्रेत वशीकरण है। वैसे जब आप किसी शक्ति का वशीकरण करते हैं, सिद्ध करते हैं, तब भी आपको बहुत सारे नियमों का ऐसे ही पालन करना पड़ता है और तभी वो शक्तियाँ सिद्ध होती हैं। और कोई भी शक्ति हो, यदि आप अपने नियमों का उल्लंघन करते हैं तो वो शक्ति भी आपको उठाकर पटक देती है, आपको बर्बाद कर देती है। तो ये चीज़ भी ऐसी ही है। लेकिन ये साधना ऐसी है जो सिर्फ कुछ ही मिनट मिनटों में सिद्ध हो जाती है। बाकी साधनाओं में आपको कभी दस दिन लगते हैं, कभी सवा महीना लगता है, कभी छः महीना लगता है। ये बहुत ही साधारण ढंग है इस प्रेत को सिद्ध करने का। तो यदि आपको उचित लगता है तो करें, करके देखें। जय श्री कृष्ण।